आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Number System. ये Number System जो है इसका टाइप लास्ट है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इकाई का अंक कैसे निकालते हैं। देखिए, इकाई का अंक निकालने के लिए कुछ तरीके हैं जो कि आपको जानकारी के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे इकाई के अंक के स्थान पे जीरो आता है, यदि एक आता है, यदि पाँच आता है और छः आता है। ठीक, जीरो एक पाँच छः आता है। यदि इकाई के स्थान पे अगर ये चार अंक हैं तो हम इकाई का अंक इतना ही लिखेंगे। इसका घात कुछ भी हो कोई मायने नहीं रखता है, क्योंकि ये संख्याएं जीरो एक पाँच छः की घात कुछ भी हो ये संख्याएं वही रहेंगी, चेंज नहीं होगा। ठीक, तो हम लोग अगर इसको देखेंगे तो हम सीधा यही लिख लेंगे इकाई का अंक। हम लोग अब क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि कैसे उत्तर आता है। देखिए, यहाँ इकाई का अंक दो है, यहाँ इकाई का अंक आठ है, यहाँ इकाई का अंक छः है। तो हम क्या करेंगे, दो दो का इधर देखिए बराबर करके हम लिख सकते हैं। यहाँ इकाई का अंक छः है तो छः लिखेंगे गुणे, इकाई का अंक आठ है तो यहाँ आठ लिखेंगे गुणे, इकाई का अंक दो है तो ये गुणा करेंगे बराबर। देखो आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस दूना छियानवे, नाइन्टी सिक्स होता है। इकाई का अंक छः है, इकाई का अंक छः है, यही आपका उत्तर हो जाएगा। इसको इस प्रकार से सॉल्व करना है। अब देखिए इसको भी ऐसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ लिखेंगे, देखो यहाँ आठ है, यहाँ पाँच है, आठ के पाँच में गुणा करेंगे तो आठ पंजे चालीस हो जाएगा। फिर गुणे करेंगे, देखो चार दूनी आठ, इकाई का अंक ही गुणा करेंगे, चार दूनी आठ हो जाएगा, ये हो जाएगा। बराबर करके इसका गुणा करेंगे तो आठ जीरो मा जीरो, आठ चौ बत्तीस, तीन सौ बीस। तो इसमें इकाई का अंक पूछा था, इकाई का अंक क्या है, इकाई का अंक जीरो है। ठीक है, यहाँ जीरो ही यही आपका उत्तर हो जाएगा। इस प्रकार से इसको भी सॉल्व करना है। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए नौ का एक में गुणा करेंगे तो नौ एक कम नौ हो जाएगा। ठीक, और फिर ये एक है इकाई का अंक, तो नौ एक कम नौ, फिर इसमें गुणा होगा नौ हो जाएगा। फिर देखो नौ नौ इक्यासी, नौ में नौ का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा इक्यासी। फिर ये छः है, छः का गुणा करेंगे तो छः एक कम, देखो छः एक कम छः आठ छंग अड़तालीस, ये अड़तालीस हो गया, चार सौ छियासी। इसमें इकाई का अंक छः है, इकाई का अंक छः है, यही आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ इकाई का अंक तीन है, यहाँ इकाई का अंक जीरो है, यहाँ इकाई का अंक जीरो है, यहाँ इकाई का अंक पाँच है, यहाँ इकाई का अंक सात है, यहाँ इकाई का अंक आठ है। तो देखिए यदि इकाई का अंक जीरो उसमें किसी भी संख्या में गुणा करेंगे तो इकाई का अंक आपका जीरो ही आएगा, चाहे जितना भी संख्या हो, इकाई का अंक अगर जीरो है तो इकाई का अंक जीरो ही रहेगा, यही आपका उत्तर हो जाएगा। इस प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे। आइए अब हम लोग घात वाले क्वेश्चन को देखते हैं और सॉल्व करते हैं।
देखिए पहला क्वेश्चन दिया है पंद्रह सत्तर घाते छः सड़सठ, तो इसको मुझे सॉल्व करना है। सबसे पहले हम वही सूत्र देखेंगे कि अगर इकाई का अंक जीरो रहेगा, एक रहेगा और पाँच रहेगा और छः रहेगा तो ये चेंज नहीं होंगे, इकाई का अंक यही रहेंगे। तो क्या करेंगे, देखो यहाँ इकाई का अंक जीरो है पहला क्वेश्चन में, तो पहला के क्वेश्चन में देखेंगे पंद्रह सौ सत्तर के घाते सड़सठ ये है, इकाई का अंक जीरो यहाँ पे है तो यहाँ इकाई का अंक जीरो ही यही आपका उत्तर हो जाएगा। इसको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए ये दिया है सात सौ इक्यासी, दूसरा वाला देखिए दूसरा वाला कैसे हल करेंगे, सात सौ इक्यासी के घाते अस्सी ये है। अब देखेंगे इकाई का अंक इसमें मिल रहा है, इकाई का अंक एक यहाँ है, एक यहाँ है, तो इकाई का अंक एक ही होगा, तो यही आपका उत्तर हो जाएगा। इसको भी सॉल्व नहीं करना है, ठीक। अब देखिए यहाँ ये दिया है तीसरा नंबर क्वेश्चन, देखिए तीसरा नंबर कह रहा है कि उनतीस पच्चीस के घाते पैंसठ। अब देखिए यहाँ इकाई का अंक पाँच है रहेगा तो इकाई का अंक उतना ही रहेगा, यहाँ इकाई का अंक पाँच है तो बराबर पाँच, इकाई का अंक पाँच ही आएगा, यही आपका उत्तर हो जाएगा। इसको भी इस प्रकार से सॉल्व करना है। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि एक दो चार छः घाते एट्टी फाइव। अब देखिए यहाँ इकाई का अंक इसमें भी छः है, यहाँ इकाई का अंक छः है, तो इकाई का अंक इसमें भी चेंज नहीं होगा, इकाई का अंक छः यही आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से इसको सॉल्व करना है। देखिए दिया है यहाँ पे, फिर पांचवा नंबर क्वेश्चन देखेंगे। पांचवा नंबर क्वेश्चन कह रहा है नौ सौ बावन के घाते सड़सठ, इसको अब सॉल्व करेंगे। तो यहाँ देखिए यहाँ इकाई का अंक दो है, यहाँ इकाई का अंक जीरो एक पाँच छः में मिल नहीं रहा है, अगर इसमें से मिलता तो वही इकाई का अंक हो जाता। अब क्या करेंगे हम, ये चार संख्या है ना, एक एक दो तीन चार, चार संख्याएं हैं, तो क्या करेंगे ये सड़सठ में चार से भाग देंगे। सड़सठ में क्या करेंगे हम, चार से भाग देंगे, तो देखो कितनी बार जाएगा, चार एक कम चार, घटेगा तो ये दो हो जाएगा, ये सत्ताईस हो जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो चार छंग चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, छः बार जाएगा, चार छंग चौबीस, तो घटाएंगे तो ये तीन शेष आया, ये तीन शेष हो गया ना। अब जब तीन शेष जो आया है, इसका जो दो है इसका घात बनाएंगे, तो दो के घाते तीन, इसको सॉल्व करेंगे तो दो के घात तीन बार लिखेंगे तो दो दूनी चार दूनी आठ, ये आठ, यही आपका उत्तर हो जाएगा, यही आपका इकाई का अंक हो जाएगा। इसको इस प्रकार से सॉल्व करना है। अब देखिएगा दूसरा क्वेश्चन, ये छठवां नंबर क्वेश्चन हम देख सॉल्व करते हैं। छठवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इक्कीस तेरह घाते एक सौ दस, ठीक, ये है क्वेश्चन। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ पे इकाई का अंक तीन है, तो इकाई का अंक अगर यही रहता तो सेम कर देते। तो क्या करेंगे, इसमें चार से भाग देंगे, चार से भाग देंगे एक सौ दस में तो कितनी बार जाएगा, चार दूनी आठ, आठ बार जाएगा तो ये तीन यहाँ घटेगा तीन हो जाएगा, उसका जीरो उतर जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, ये हो जाएगा अट्ठाईस। उसके बाद ये घटाएंगे ना, ये घटाएंगे तो यहाँ कितना बचेगा, यहाँ दस हो जाएगा, दस में से आठ गएंगे दो, दो में से दो गए कुछ नहीं, यहाँ शेष हो जाएगा, ठीक है, यही दो शेष हो गया। अब हम क्या करेंगे, ये जो दो शेष आया है ये तीन के घाते दो के रूप में बनाएंगे, इकाई का अंक जो शेष बचता है इसके ऊपर रखते हैं, ये हो जाएगा तीन में तीन का दो बार गुणा करेंगे तीन त्रिक्का नौ, इसका गुणा करने पर तीन त्रिक्का नौ हो जाएगा, यही आपका उत्तर हो जाएगा। यही ऐसे ही सॉल्व करना है, ठीक है। अगर आप लोग को और ऐसे वीडियो देखने के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग पूरा और वीडियो देखिएगा, ठीक। आइए हम लोग दूसरा क्वेश्चन और सॉल्व करके देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन कह रहा है तीन घाते सत्तावन गुणे चार के घाते पैंसठ गुणे एक सौ पच्चीस घाते पैंतीस गुणे नवासी घाते तेरह, तो इसको सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ सत्तावन है घात न, तो हम क्या करेंगे, चार से इसमें भाग देंगे। चार से अगर हम भाग देंगे, देखो नीचे हम भाग दे के दिखाते हैं आपको, तो यहाँ लिखेंगे चार से भाग देंगे सत्तावन में, तो एक बार जाएगा चार एक कम चार, घटेगा पाँच में चार घटेगा एक हो जाएगा, उसके बाद सात उतर, उतर जाएगा, तो चार चौ सोलह हो जाएगा। इसको घटाएंगे, देखिए इसको घटाएंगे तो शेष एक आ जाएगा। शेष कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा ना। शेष जो एक आया है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे शेष एक जो आया है तो हम यहाँ लिखेंगे तीन के घाते एक, तो यहाँ तीन के घाते एक जो शेष है इसको ऊपर लिखना पड़ेगा, गुणे चार के घाते पैंसठ है, पैंसठ में अगर हम भाग देंगे, देखो चार से पैंसठ में अगर भाग देंगे, चार से सिक्सटी फाइव में भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा, चार एक कम चार, यहाँ दो बच जाएगा, उसका पच्चीस हो जाएगा, चार छंग चौबीस, चौबीस यहाँ भी एक शेष बच जाएगा। तो क्या करेंगे, यहाँ भी चार के घाते एक लिखेंगे, यहाँ भी चार के घाते एक लिखेंगे, फिर गुणे लिखेंगे। उसके बाद देखो पच्चीस, ये देखो ये पाँच है ना, जीरो एक पाँच, ये कोष्ठ हम सूत्र आपको बताए थे, यदि जीरो एक पाँच छः रहेगा, इसका घात कुछ भी रहेगा, इकाई का अंक वही रहेगा, तो यहाँ इकाई का अंक छः ही रहेगा, इसमें कोई कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है, ठीक है। तो गुणे यहाँ नौ है, नौ के घाते तेरह है, तो चार तिहाई बारह, तीन बार जाएगा, एक शेष बचेगा, तो यहाँ नौ के घाते एक, इस प्रकार से हो जाएगा ना। और देखो घात अगर चेंज रहता तो हम गुणा करते, तो यहाँ एक बार है तो यहाँ तीन गुणे चार गुणे छः गुणे नौ लिख देंगे, तो तीन चौ बारह हो जाएगा, गुणे छः नवाई नौ छक चौवन ये हो जाएगा। उसके बाद देखो बारह का इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा, देखो बारह चौक अड़तालीस के आठ हासिल लगा चार, बारह पंजे साठ, साठ चार चौंसठ। तो देखो हमसे इकाई का अंक से मतलब है, इकाई का अंक आठ आ गया, यही आपका उत्तर है, ठीक है। इसको इस प्रकार से सॉल्व करना है। अब देखिएगा मैं नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा इसी बगल। देखिए ये दिया है पाँच घाते तिरसठ, तो देखिए पाँच घाते तिरसठ है ना, तो हम क्या करेंगे तिरसठ में तिरस देखो पहली चीज़ तो देखो पाँच घाते तिरसठ है तो इकाई का अंक देखो इसमें मिल रहा है तो इसमें चेंज नहीं होगा तो पाँच ही रहेगा इकाई का अंक। गुणे सात के घाटे पचासी है तो पचासी में क्या करेंगे एट्टी फाइव में हम क्या करेंगे भाग देंगे। भाग कितने से देंगे चार से, क्योंकि चार चार इकाई का अंक है, चार से भाग देना पड़ेगा तो चार दूनी आठ हो जाएगा, उसके पाँच शेष बचेगा तो एक बार जाएगा, चार एक कम चार एक शेष हो जाएगा ना। तो यहाँ लिखेंगे सात के घाते एक, सात में एक का गुणा करेंगे सात ही हो जाएगा, इसमें कोई मतलब नहीं है। देखो नौ के घाते सत्तर है तो हम क्या करेंगे चार से सत्तर में भाग देंगे, तो चार से सत्तर में भाग देंगे तो चार एक कम चार ये हो जाएगा, तो ये बचेगा तीन, चार सत्ते अट्ठाईस, यहाँ अट्ठाईस, तो यहाँ दो शेष बचा ना, ये जो दो शेष बचा है यहाँ नौ के घाते दो हो जाएगा, नौ के घाते दो। अब देखिए यहाँ इकाई का एक है, एक के घाते कुछ भी होगा हम एक ही लिखेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ हम गुणा करेंगे, पाँच गुणे सात गुणे नौ नौ इक्यासी गुणे एक। अब देखो पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस में एक का गुणा करेंगे तो पैंतीस एक कम पैंतीस, पैंतीस में इक्यासी का गुणा करेंगे तो इकाई का अंक पाँच ही रहेगा, ठीक। इस प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे, इस प्रकार से ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करके देख लीजिएगा, ठीक है। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाते हैं। देखिए ये क्वेश्चन कह रहा है कि बारह सौ सैंतीस घाते अट्ठाईस है ना, तो अट्ठाईस में हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए अट्ठाईस जो है अट्ठाईस में हम भाग देंगे, अट्ठाईस में अगर हम भाग देंगे तो चार से भाग देंगे अट्ठाईस में, तो देखिए अट्ठाईस में हम भाग दे के दिखाते हैं, चार सत्ते अट्ठाईस ये हो जाएगा, यहाँ घटेगा तो कुछ नहीं, यहाँ जीरो हो जाएगा। जीरो अगर बच जाता है तो जो इकाई का अंक होता है उसके ऊपर लिखते हैं सात के घाते चार, ये हो जाता है। ये गुणे का चिन्ह है, यहाँ गुणे का चिन्ह लिख लेंगे। अगर शेष जो होता है वहाँ इसका ऊपर लिखते हैं, और यहाँ शेष जीरो बचा है इसलिए यहाँ घात चार लिखे हैं, ठीक है। यहाँ देखिए पंद्रह सौ तिरासी के घाते अड़तालीस है, तो यहाँ घात अड़तालीस है, तो क्या करेंगे हम चार से अड़तालीस में भाग देंगे, चार से अड़तालीस में भाग देंगे, चार एक कम चार ये कट जाएगा, उसके बाद आठ उतार लेंगे, उसके बाद दो बार जाएगा, चार दूनी आठ ये हो गया, यहाँ शेष जीरो हो गया। शेष जीरो होता है तो हम इकाई के अंक में तीन के घाते चार लिखेंगे, यहाँ घात चार बना देंगे। अब क्या करेंगे, सात का चार बार गुणा करेंगे तो सात सत्ते उनचास होता है, तो हम देखो सिंपल तरीके से सात सत्ते उनचास स्क्वायर के रूप में इसको तोड़ लेंगे, सात सत्ते उनचास यहाँ भी लिख लेंगे, गुणे तीन त्रिक्का नौ, तीन त्रिक्का नौ। अब देखो हमको इकाई का अंक ही निकालना है तो क्या करेंगे, देखो नौ नौ इक्यासी, मतलब इकाई का अंक एक हो जाएगा यहाँ पे, गुणे नौ नौ इक्यासी, इकाई का अंक एक हो जाएगा, एक में एक का गुणा करेंगे तो इकाई का अंक एक ही आएगा, एक ही यही आपका उत्तर हो जाएगा। इस प्रकार से इसको सॉल्व करना है। अब देखिएगा अगला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करके देखेंगे। देखिए ये चौथा नंबर क्वेश्चन आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग का उत्तर कितना आया है, ठीक है। क्योंकि हमने एक क्वेश्चन आपको लोग को बता दिया कि ऐसे सॉल्व करते हैं, तो आप लोग एक क्वेश्चन आपके लिए दिया जाता है ताकि आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि आप लोग का उत्तर कितना आया इसमें चौथा नंबर में। अब हम मैं पाँचवा नंबर आपको क्वेश्चन बताने चल रहा हूँ। देखिए ये क्वेश्चन है तेरह सौ तिहत्तर घाते छत्तीस माइनस चार सौ चौदह सौ बयालीस घाते बीस। तो यहाँ देखिए घात छत्तीस है, अगर हम छत्तीस में जो देखो चार से अगर भाग देंगे छत्तीस में तो कितनी बार जाएगा, चार नौ आई छत्तीस, ये कट जाएगा, यहाँ घा यहाँ शेष जीरो हो जाएगा। जब शेष जीरो बचेगा तो हम क्या करेंगे, तीन के घाते चार लिख लेंगे। अब देखो ये माइनस का चिन्ह है, ये माइनस का चिन्ह उतार लेंगे। उसके बाद देखो फिर हम क्या करेंगे, फिर चार से भाग देंगे घाते में बीस में, तो चार पंजे बीस, ये जीरो हो गया शेष। अगर जीरो शेष बचता है तो इकाई का अंक के ऊपर हम दो के घाते चार लिख लेंगे। अब देखो तीन का घाते चार है तो तीन त्रिक्का नौ हो जाता है, स्क्वायर करेंगे तीन त्रिक्का नौ, अगर तीन का अगर चार चार बार गुणा करेंगे तो इक्यासी हो जाएगा, माइनस दो दूनी चार दूनी आठ, दो दूनी दो का दो बार गुणा करेंगे तो चार हो जाएगा, गुणे दो दूनी चार, क्योंकि चार चार सोलह हो जाएगा। अब देखो नौ नौ इक्यासी हो जाएगा और चार चौ सोलह। अब हम इसको घटाएंगे, ये एक है ना, तो ये अठ इक्यासी में से सोलह घटाएंगे। देखो इक्यासी में अगर हम सोलह घटाएंगे तो इसको उधार देगा, तो ये हो गया ग्यारह, ग्यारह में से छः गए पाँच बचा, यहाँ कितना बचा, यहाँ सात, सात में से एक गए छः, तो यहाँ बचा सिक्सटी फाइव। इसको घटाने के बाद सिक्सटी फाइव आया, तो हमको इकाई का अंक निकालना है, इकाई का अंक पाँच आया है, इकाई का अंक पाँच है, यही आपका उत्तर है, ठीक है। इसको इस प्रकार से सॉल्व करना है। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ये कह रहा है दो सौ अट्ठावन घाते सौ प्लस पाँच सौ सैंतालीस के घाते चौरासी, तो इसको सॉल्व करके देखेंगे अब हम लोग। तो देखिए इसको क्या करेंगे, ये सौ के घाते सौ है तो हम क्या करेंगे, चार से भाग देंगे, चार से भाग देंगे। अगर यहाँ संख्या जीरो एक पाँच छः होता तो इकाई का अंक वही हो जाता, तो हम नहीं भाग देते, तो इसलिए मुझे भाग देना पड़ेगा यहाँ पे। तो चार में चार से भाग देंगे सौ में, तो चार दूनी आठ हो जाएगा, ये उधार देगा तो दस हो जाएगा, दस में से आठ गए दो, ये जीरो उतर जाएगा, चार पंजे बीस, बीस घट जाएगा जीरो हो जाएगा, यहाँ शेष जीरो बचा, शेष जीरो बचेगा तो यहाँ लिखेंगे आठ के घाते चार, ये हो जाएगा प्लस, ये देखिए उसका पाँच सौ सैंतालीस के घाते चौरासी है तो हम चौरासी में क्या करेंगे, चार से भाग देंगे। चौरासी में चार से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, चार दूनी आठ, ये आठ में से आठ गया कट जाएगा, कुछ नहीं, चार लिख लेंगे यहाँ पे, चार एक कम चार, अर्थात शेष जीरो हो जाएगा। और शेष जीरो बचा जो, तो यहाँ लिखेंगे सात के प्लस का चिन्ह है, प्लस लिख लेंगे, सात घाते चार, ये हो जाएगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हमें इकाई का अंक इसमें निकालना है, तो हम क्या आठ का चार बार गुणा करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे, देखो आठ अट्ठाई चौंसठ होता है, आठ अट्ठाई चौंसठ, आठ अट्ठाई चौंसठ, आठ अट्ठाई चौंसठ, इसका हम गुणा करेंगे तो देखो चार चौ सोलह के छः हासिल एक, चार छंग चौबीस एक पच्चीस, दो सौ छप्पन हो जाएगा। छः चौ चौबीस के चार हासिल लगा दो, छः छः छत्तीस, छत्तीस दो अड़तीस, ये हो जाएगा ना। तो इसको जोड़ लेंगे तो छः हो जाएगा। देखो इसको जोड़ेंगे छः, पाँच चार नौ, आठ दो दस के जीरो हासिल एक, तीन एक चार, चालीस सौ छियानवे, इसको गुणा करने पे आएगा चालीस सौ छियानवे प्लस। अब देखो सात का गुणा करेंगे चार बार, सात सत्ते उनचास होता है, तो हम क्या करेंगे उनचास में उनचास का गुणा कर देंगे तो चार बार हो जाएगा ना। नौ नौ इक्यासी के एक हो जाएगा, उसके बाद आठ हासिल बचेगा, नौ चौ छत्तीस, छत्तीस आठ चौवालीस हो जाएगा, छत्तीस आठ चौवालीस हो जाएगा ना, चार सौ इकतालीस हो गया। चार नौ छत्तीस के छः हासिल, चार नौ छत्तीस के छः हासिल लगा तीन, चार चौ सोलह, सोलह तीन उन्नीस, ये हो जाएगा एक, छः चार दस के जीरो, दस चार चौदह के चार हासिल एक, चौवन सौ जी, चौवन सौ एक हो जाएगा ना। देखो यहाँ लिखेंगे चौवन सौ एक, चौवन सौ एक। अब इसको जोड़ेंगे, हमसे जोड़ने से मतलब है कि हम जोड़ेंगे, हमसे इकाई का अंक से मतलब है, तो हम क्या करेंगे, देखो छः में एक जोड़ देंगे, इकाई का अंक हो जाएगा सात, सात आया है जो, यही आपका उत्तर हो जाएगा। इस प्रकार से आप लोग को सॉल्व करना है। ठीक है, आई होप आपको वीडियो अच्छे समझ में आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। Thank you.